मैं architect Devendra Singh channel Simplicad में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम एक्सप्लोर करेंगे set Location command को। Set Location command में ऑनलाइन सर्विसेज का इस्तेमाल होता है। इसके लिए हमें ऑटोडेस्क ए थ्री सिक्सटी में साइन इन होना ज़रूरी है। इसमें साइन इन करने के बाद ही आप इस कमांड का इस्तेमाल कर पाएंगे। Set Location में देखिए हमारे पास दो ऑप्शन हैं। एक तो है फ्रॉम फाइल। फ्रॉम फाइल में GIS की जो इन्फॉर्मेशन होती है उसका इस्तेमाल होता है एग्जिस्टिंग फाइल से, जो kml या kmz के एक्सटेंशन में होती हैं। इसके अलावा एक तरीका है फ्रॉम मैप, जिसमें online map का इस्तेमाल होता है। फ्रॉम मैप को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसको सेलेक्ट करने के बाद देखिए ये एक विंडो खुलती है, Geogrophiclocation, specify Location. Location को स्पेसिफाई करने का तरीका ये है कि तो हम एड्रेस बार के अंदर हम एड्रेस टाइप करके लोकेशन पर जा सकते हैं, और अगर आप उस जगह पर मौजूद हैं तो आप लोकेट मी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सीधा उसी लोकेशन पर जूम हो जाएगा मैप और आपके लोकेशन को पॉइंट कर देगा। अभी देखिए मैं एड्रेस बार में जाके मैं एड्रेस टाइप कर देता हूँ। मैंने एड्रेस टाइप कर दिया न्यू दिल्ली इंडिया। उसके बाद मैंने इसको एंटर किया। एंटर करने पे देखिए मेरे पास ये दो ऑप्शन इसके अंदर आ रहे हैं। एक तो न्यू दिल्ली पे इसने एक नंबर पिन ड्रॉप की है, दूसरा ये है कि दिल्ली एरिया पे मैं दिल्ली को सेट करता हूँ। ये ओल्ड दिल्ली का एरिया है तो मैं इसमें आ जाता हूँ। इसमें आने के बाद देखिए ड्रॉप मार्कर हेयर, तो मैं इसको सेट करता हूँ तो यहाँ पर एक मार्कर ये आ गया है। इस बटन को हम इस्तेमाल कर सकते हैं मैप को सेंटर करने के लिए। ये अभी सेंटर्ड ही है मैप। उसके बाद हम नेक्स्ट पर आ जाते हैं, जिसमें Geogrophiclocation एक विंडो खुलती है। इसमें हमें Coordinate System को सेट करना है। सबसे ऊपर आप देखिए लिस्ट में ये Coordinate System है। ये सबसे ऊपर है ये इंडियन यार्ड, उसके नीचे है मीटर। इसके अलावा टाइम जोन, टाइम जोन में हम इंडिया का टाइम जोन सेलेक्ट कर लेते हैं। इसमें ड्राइंग यूनिट्स मिलीमीटर है, लेकिन बड़े मैप में काम करने के लिए मीटर की हमें स्केल ज़्यादा सूट करती है। तो मीटर को जैसे मैंने सेलेक्ट किया है तो देखिए ये इसके अंदर वार्निंग आई है, reset the units of the map to match the units of the drawing. Drawing के जो यूनिट है इंसर्शन यूनिट, वो भी मिलीमीटर में है। तो एक तरीका तो ये है कि मैं इसको यहाँ से कैंसिल करके मिलीमीटर में ही इसको कर देता हूँ दोबारा से, लेकिन मिलीमीटर में काम करने में इतनी सुविधा नहीं है बड़े मैप में जितना कि मीटर के अंदर रहती है। इसलिए मैं इसमें करूँगा कंटिन्यू एनीवे। अब मैं नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए एक तो हम पॉइंट पिक करके बता सकते हैं, दूसरा ये है कि डिफ़ॉल्ट है इसके अंदर ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। तो ये अगर हमें एक्सेप्टेड है तो मैं इसको एंटर कर देता हूँ और specify the north direction angle.
एफ़ एट मैंने किया, देखिए नॉर्थ डायरेक्शन मैं कहीं पे पिक करके, हम पिक करके बता सकते हैं या हम लिख कर बता सकते हैं। बाकी इसके अंदर अभी 90 है, अगर ये मुझे एक्सेप्टेड है तो मैं इसको ही एंटर कर देता हूँ। इसको एंटर करने पे देखिए ये एक मैप खुल गया है जिसमें ये नॉर्थ प्लेस में इसने इस पिन को ड्रॉप किया है। इसके साथ ही देखिए एक हमारे पास रिबन यहाँ पे एडिशनल आ गया है जो पहले नहीं था, ये Geo location के नाम से, जिसके अंदर हमारे पास ये टूल्स हैं एडिशनल इससे रिलेटेड। इन टूल्स को अब हम देखेंगे एक एक करके। आइए हम इन टूल्स को एक्सप्लोर करते हैं। इनमें सबसे पहला टूल है एडिट Location. एडिट Location में फ्रॉम मैप, फ्रॉम मैप जैसे ही मैं इसको करता हूँ तो ये मैप के अंदर हम वापस पहुँच जाते हैं। इसमें मैं दोबारा से इसको यहाँ एड्रेस टाइप करके इसको लोकेशन को चेंज कर सकता हूँ, उसके हिसाब से ये मैप इंसर्ट हो जाएगा। तो इसको मैं अभी कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि लोकेशन हमारी ये सूट करती है। इसके अलावा देखिए इसमें दूसरा क्या है, फ्रॉम फाइल। ऐसे ही हम फ्रॉम फाइल भी कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट टूल है रीओरिएंट मार्कर। तो ये जो मार्कर है इसमें नॉर्थ ऊपर की तरफ है। हम इसकी लोकेशन को और इस नॉर्थ की डायरेक्शन को अगर हम चेंज करना चाहते हैं तो मैप उसी हिसाब से ये रोटेट हो जाएगा। मैंने इस मार्कर को यहाँ मैंने सेलेक्ट कर दिया इस जगह पे। नॉर्थ डायरेक्शन को मैंने 45 कर दिया। उसके बाद मैंने एंटर किया इसको। ये UCS पे आप देखिए यहाँ पर था ये मार्कर अभी 0 0 पर, ये 0 0 से इधर शिफ्ट हो गया है और मैप हमारा 45 डिग्री पे रोटेट हो गया है। ये इसको मैं अंडू कर देता हूँ। देखिए मैंने अंडू कर दिया इसको। पूरे मैप को मूव कर देता है UCS से रिलेटिवली। तो हमें इसकी लोकेशन को चेंज करना है अपने मैप के अंदर, तो उसके लिए ये इस्तेमाल होता है। इस कमांड को हमने देख लिया। इसके अलावा रिमूव Location, रिमूव Location में अगर करता हूँ तो ये मैप इसमें से निकल जाएगा और सारा डाटा भी इसमें से निकल जाएगा इससे रिलेटेड। मैं इसको वनडू कर देता हूँ। नेक्स्ट टूल आप देखिए इसमें है लोकेट मी, जो कि अभी ग्रेड आउट है क्योंकि एक्टिव नहीं है। उसके बाद टूल है मार्क पोजीशन। हम पोजीशंस मार्क कर सकते हैं इसमें। उसके लिए हमारे पास लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड का ऑप्शन है, माई लोकेशन का ऑप्शन है। लास्ट टूल है पॉइंट। हम पॉइंट्स ड्रॉप कर सकते हैं मार्क पोजीशन। जैसे मैंने इस पोजीशन पर एक पॉइंट ड्रॉप कर दिया, इसका मैंने नाम दे दिया ए, एंटर किया। उसके बाद फिर मैंने इसको एंटर किया, नेक्स्ट पॉइंट मैंने यहाँ ड्रॉप कर दिया, इसको मैंने दे दिया बी। उसके बाद फिर मैंने एंटर किया और मैंने एक पॉइंट यहाँ ड्रॉप कर दिया सी। ये देखिए चार पॉइंट्स मैंने ड्रॉप कर दिए हैं। ये मॉडिफाई कमांड लेता हूँ मैं, तो इसमें देखिए इसके ये लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड ये दिखाता है। हम लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड स्पेसिफाई कर सकते हैं यहाँ पर। और इसके अलावा टेक्स्ट की हाइट फाइव इनको हम इस्तेमाल करके इनके बीच की डिस्टेंस ले सकते हैं। इससे हम एक ज्योमेट्री बना सकते हैं, जितने भी हमें पॉइंट्स मिले हैं इसमें। ये मैंने सेलेक्ट किया, इसको मैंने सेलेक्ट किया 124.58 मीटर्स। डेसिमल सेपरेटर को हमें चेंज करना होगा, पीरियड मैंने कर दिया, ओके, क्लोज। ये देखिए 124.58। नेक्स्ट हम आते हैं मैप एरियल। अब ये मैप जो है इसको हम किस तरह से देखना चाहते हैं, हम इसको रोड कर देते हैं। देखिए ग्रिड ऑफ कर देता हूँ। इसके अलावा हमारे पास एक ऑप्शन है मैप Hybrid. Hybrid के अंदर ये सैटेलाइट और रोड दोनों को दिखाएगा। देखिए इसके अंदर अब ये रोड्स दिखाई दे रही हैं, ये ग्रे कलर में आप देखिए। नेक्स्ट है हमारे पास ये कैप्चर एरिया। अब इसमें से कुछ एरिया को हम ऑफलाइन इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे पास ये ऑप्शन आता है कि कैप्चर एरिया और capture view port. View port अगर मैं करता हूँ तो जितना एरिया, जितना इसके अंदर ये मैप दिखाई दे रहा है पूरा ये मैप इसके अंदर ये कैप्चर कर लेगा। अगर मैं कैप्चर एरिया करता हूँ तो इसमें मुझे एक रेक्टेंगल सेलेक्ट करना होगा। जैसे मैंने ये एक रेक्टेंगल सेलेक्ट कर लिया, ये एरिया कैप्चर हो गया। तो मैं एक से ज़्यादा भी इसमें एरियाज कैप्चर कर सकता हूँ। देखिए ये ये कैप्चर हो गया, फिर मैंने इसको सेलेक्ट किया, ये एक एरिया कैप्चर हो गया। ये देखिए कैप्चर एरिया हमने तीन किए ये। इसके बाद में देखिए हम इसमें किसी भी इमेज को हम सेलेक्ट करते हैं, ये अब तीन इमेजेस हो गई हैं इंडिपेंडेंट। अब ये ऑफलाइन है डाटा। इसके अंदर हमारे पास ये map image का रिबन एक खुलता है, इसमें हमें व्यूइंग के ऑप्शन होते हैं प्रॉपर्टीज़ के। हम इनकी ये प्रॉपर्टीज़ जो है डिस्प्ले की, इनको हम कंट्रोल कर सकते हैं। अब आप देखिए इसको मैं जैसे ही सेलेक्ट करता हूँ तो इसमें मैप Hybrid अभी आ रहा है। इसको मैं चेंज करके अगर मैप रोड करना चाहता हूँ तो देखिए केवल ये जो एरिया मैंने सेलेक्ट किया था ये ही चेंज हुआ है। देखिए रिलोड इमेज करने से ये इसको ऑप्टिमाइज़ और रिलोड कर देगा, क्लैरिटी इसकी बढ़ गई है। इसी तरह से देखिए ये अगर मैप है जो इसको मैं चेंज करना चाहता हूँ, अगर ये जो रेक्टेंगल लिया था हमने इसको हम करना चाहते हैं एरियल, तो देखिए ये एरियल हो गया है। इसमें ग्रे लाइन जो ग्रे एरिया जो रोड का आ रहा था वो इसमें अलग से नहीं आइडेंटिफाई हो रहा है। इसी तरह से इसको भी हम चेंज कर सकते हैं। मैप रोड कर दिया मैंने, ये चेंज हो गया। अब आप देखिए मैं फिर इसको रिलोड इमेज कर देता हूँ और ऑप्टिमाइज एंड रिलोड कर दिया मैंने, तो ये सारा उसी हिसाब से स्केल डाउन हो गया है और डिटेल इसकी बढ़ गई है। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास आता है इसके रिजोल्यूशन का जो भी ऑप्टिमल किया हुआ है, इसको हम वेरी फाइन तक ले सकते हैं, कोर्स तक ले सकते हैं। तो ऑप्टिमल ही मैं इसको रख देता हूँ अभी। नेक्स्ट ऑप्शन इसमें हमारे पास है ब्राइटनेस का, जिसको हम चेंज कर सकते हैं कंट्रास्ट फेड। तो इन वैल्यूज़ को चेंज करके हम अपने हिसाब से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। लास्ट ऑप्शन है रिलोड इमेज। रिलोड इमेज में जो हमने देखा था ऑप्टिमाइज एंड रिलोड, लेकिन अगर हमें काम करते हुए बीच में इस मैप को ऑफ करना है तो उसके लिए हमारे पास ये एक कमांड है यहाँ पे, जिससे कि हम इस मैप को दोबारा से वापस भी ला सकते हैं। इसको ही मैं फिर से करता हूँ। फिर से मैं इन तीनों में से किसी भी बटन को इस्तेमाल करूँगा तो ये मैप दोबारा से आ जाता है। इसमें हम एक्यूरेटली काम कर सकते हैं, बिल्डिंग्स को प्लेस कर सकते हैं, डिस्टेंस ले सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी इस प्लॉट की आपको डिस्टेंस लेकर के दिखाई। पी लाइन ड्रॉ करके उस एरिया को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ आप इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.